जय हिंद दोस्तों, एक खास बात आपको बताने जा रहा हूं कि आप देखेंगे कि जिस बैंक से आप होम लोन लेने जाते हैं, पर्सनल लोन लेने जाते हैं, बिजनेस लोन लेने जाते हैं, किसी प्रकार का कोई भी लोन लेने जाते हैं, मिल जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे कि लाखों में नहीं करोड़ों रुपया में लोगों को लोन देकर रखता है बैंक, चाहे वो घर बनाने के लिए हो, बिजनेस करने के लिए हो, कुछ भी करने के लिए हो। लेकिन आपने कभी सोचा है कि जो बैंक लाखों में, करोड़ों में, सैकड़ों करोड़ों में लोगों को लोन दे रखा है, लेकिन वो जिस बिल्डिंग में खुद का बैंक कर रखा होता है वो बैंक किराए का होता है। सिर्फ भारत की बात नहीं बता रहा हूँ, पूरे वर्ल्ड में आपको बता दूं जितने भी बैंक हैं उसके सारे के सारे ब्रांचेज किराए के मकान में ही होता है, रेंट में ही होता है, उसका खुद का बिल्डिंग नहीं होता है। किसी किसी बैंक का जो हेड ऑफिस होता है वो लगभग सिर्फ अपने मकान में होता है, उसके लिए वो खरीदते हैं लास्ट में, लेकिन किसी किसी बैंक का वो भी किराए पे ही रहता है। लेकिन ब्रांचेज की बात करूं तो लगभग सारे ब्रांचेज ही किराए पे ही रहते हैं, चाहे वो सरकारी बैंक हो चाहे वो privatebank. जबकि आप गांव पंचायत में देखेंगे कि एक छोटा सा आंगनबाड़ी केंद्र भी खोलना है, छोटा सा सामुदायिक भवन बनाना है, पंचायत भवन बनाना है, इसके लिए भी सरकार जगह खरीद लेता है, जमीन खरीद लेता है, या फिर सरकारी जमीन होता है उसमें उसका निर्माण एक भवन का करा दिया जाता है ताकि वहां से स्वचालित हो सके। आपने देखा होगा कि गांव में आंगनबाड़ी केंद्र चलता था, प्राइवेट प्राइवेट जगह पे चलता है, लोगों को किराए लेकर चलता है। धीरे धीरे अब सरकार उसको भी कहीं कहीं जो सरकारी जमीन है वहीं बना बना के धीरे धीरे शिफ्ट कर रही है। लेकिन बैंक को क्यों नहीं, जहां से इतनी कमाई होती है, इतना करोड़ों अरबों में पैसे जमा होते हैं, इतना प्रॉफिट है, फिर भी नहीं। तो बहुत सारे लोगों का ये मानना है, ये सोचना है कि ये एक परंपरा है। जैसे कि बैंक जब स्टार्ट किया जाता है तो किराए के मकान में स्टार्ट होता है क्योंकि पूंजी कम रहता है, और धीरे धीरे क्या होता है उसके पास बहुत सारे ब्रांचेज हो जाते हैं, तरक्की कर जाता है बैंक, डेवलप कर जाता है, लाखों करोड़ों अरबों रुपए आने लगते हैं। तो लोग सोचता है कि चलो भाई किराए में मैंने स्टार्ट किया है तो अब ये किराए में ही रहने दिया जाए, एक धारा बन जाता है, एक चेन बन जाता है और चलता रहता है, ऐसा मानना है लोगों का। लेकिन ऐसा नहीं कि कभी भी किसी भी आम आदमी के पास अगर पैसे हो जाए, पैसे हो जाए, जैसे कि गरीब बंदा रहता है, गरीब से मिडिल क्लास में आ गया, मिडिल क्लास से का एक अगर अमीर हो गया, उसके पास करोड़ों रुपया आ गए, तो क्या करता है, दो जगह, तीन जगह, चार जगह कोशिश करता है कि ज्यादा से ज्यादा घर खरीद ले, जमीन खरीद ले, घर बना ले, इन्वेस्ट कर देता है। जहां से किसी प्रकार का कोई अर्निंग आए ना आए, करोड़ों रुपया के घर बना के उसमें रह रहा है, उससे कुछ आता नहीं, सिर्फ रहता है। फिर घर चलाने के लिए, बाकी मेंटेनेंस करने के लिए उसको अलग से कमाई करना पड़ता है। लेकिन बैंक का यही तो इनकम है। बैंक अगर बैंक में आप पैसा रखते हैं, सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ, बैंक में अगर आप पैसा रखते हैं, करोड़ों रुपया अरबों रुपया पैसा लोगों का जाता है, अगर उस पैसे से बैंक कहीं पर प्रॉपर्टी खरीद ले सिटी में और उसको बिल्डिंग बना ले, जहां उसको 50 करोड़, 60 करोड़, 100 करोड़ एक ब्रांच बनाने में इन्वेस्ट हो जाए, और वहां पे इन्वेस्ट हो जाएगा। वो पैसा जो इन्वेस्ट हो गया पचास करोड़, साठ करोड़ या सौ करोड़ रुपया एक ब्रांच के लिए, तो वो पैसा तो वहीं पे इन्वेस्ट हो गया, उस पैसा से कुछ आने जाने का है नहीं, सिर्फ ब्रांच चल रहा है। क्या चल रहा है? ब्रांच चल रहा है। लेकिन वही सेम चीज चलाने के लिए अगर बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार रुपया महीने पे बैंक को जगह मिल जाता है जहां पे इतना महीना देना होता है, और उसके सौ करोड़ पचास करोड़ जो है वो क्या करता है, किसी को लोन के तौर पे देता है, और लोन के तौर पर देता है जहां से दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट एनुअल ब्याज आता रहता है। और आप जोड़ लें कि कितना उसके पास इंटरेस्ट आता है, जहां उसके पास तीस लाख चालीस लाख रुपया उतना ही रकम का इंटरेस्ट आ रहा है, और वो क्या पचास हजार, साठ हजार, एक लाख रुपया रेंट दे रहा है। तो कितना का फायदा हुआ, कितना का फर्क हुआ। तो बैंक का ये नियम है, रूल्स है, उसका बाइलॉज में ये चीज है कि पैसा से पैसा बनाना है, ऐसी जगह इन्वेस्ट नहीं करना है जहां से पैसा नहीं आएगा। अगर पैसा नहीं आएगा तो बाकी खर्च कहाँ से चलेगा? स्टाफ का खर्च है, ब्रांच का खर्च है, मेंटेनेंस खर्च है, आपका पैसा जमा है उसका भी इंटरेस्ट उसे देना है, तो कहीं से ना कहीं से कमाएगा तभी तो देगा। इसीलिए पैसों को कभी भी बैंक कहीं भी इन्वेस्ट नहीं करता है, उस पैसों को लोन में खर्च कर देता है। बैंक का पैसा दो तरह से बैंक में इनकम होता है, आपको बता दे रहा हूँ, दो तरह से, मात्र ये दो तरीके से ही इनकम होता है। तीसरा तरीका हो सकता है, लेकिन दो तरीका है जिससे इनकम बहुत ज्यादा ज्यादा होता है। आप बैंक में पैसा रखते हैं तो आप एफडी करते हैं, चाहे आप म्यूचुअल फंड लेते हैं, चाहे एसआईपी लेते हैं, चाहे सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हैं, लेकिन इंटरेस्ट आपको जो मिलता है, आपने कभी सोचा है कि बैंक में पैसा मैं जमा करता हूँ, इंटरेस्ट बैंक देता कहाँ से? ऐसा तो नहीं कि आपके खाते में पैसा, खाता में जो आपको दिखाया जाता है कि आपने एक लाख रुपया रख रखा है, एक लाख रुपया आपको खाता में दिखाया जाता है, क्या वो पैसा रहता है बैंक में? वो तो एक नंबर हुआ जो आपके पासबुक पर चढ़ा रहता है, आपके अकाउंट में एंट्री रहता है। ऐसा नहीं कि सभी का एक एक लाख रुपया ऐसा रखा रहता है वहां पर कि जब जाओ तब आपको मिल जाता है। वो मिल जाता है, लेकिन एक एवरेज रहता है कि इतना पैसा इतने लोग निकालेंगे, उस हिसाब से लेन देन होता रहता है। लेकिन सारे का पैसा जितना जमा है उतना पैसा कैश कभी भी बैंक में नहीं रहता है। वो क्या होता है कि जो लोग लोन लेते हैं, बिजनेस लोन हो गया, पर्सनल लोन हो गया, होम लोन हो गया, किसी प्रकार का लोन होता है, टुकड़ों टुकड़ों में उस लोन में उस पैसे को बांट दिया जाता है, पहला तरीका। दूसरा क्या होता है, उस पैसे से शेयर खरीद लिया जाता है। बाकी जो पैसे बैंक के पास होते हैं उस पैसे से शेयर खरीद लिया जाता है। शेयर क्या, जैसे आप देखे होंगे इक्विटी, बड़े बड़े कंपनियों का शेयर खरीद लिया जाता है, जिसका फंडामेंटल वो लोग चेक करते हैं, उनकी टीम होती है, उनको पता होता है कि इस कंपनी में पैसा लगाया जाए तो दो साल में ये पैसा दो गुना या तीन गुना हो सकता है। उनको ये लगता है कि जैसे कि आपने पचास हजार फिक्स कर रखा है तो आपको दस साल में डबल होने वाला है। लेकिन बैंक उस पैसे को उस शेयर में लगाता है जहां लगता है दो साल में दो या तीन गुना हो सकता है, उस हिसाब से शेयर में लगा देता है। अब होता क्या है कि दो साल में दो तीन गुना होने का मतलब है कि दस सालों में उसका आप कंबाइंड देखेंगे तो दस सालों में वो पैसा उसका दस गुना से ऊपर हो जाता है, जहां आपको दो गुना दिया जाता है। तो इस तरह बैंक का प्रॉफिट होता है, इनकम होता है। तो ये दो तरीका है, एक शेयर मार्केट से एक क्या है, एक लोन से। लेकिन वो पैसा को अगर हर जगह ब्रांचेज बना बना के इन्वेस्ट कर दे तो बैंक को दिवालिया होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एक दो साल में ही दिवालिया हो जाएगा। वो भी एक बैंक नहीं, सारे के सारे बैंक दिवालिया हो जाएगा, क्योंकि सारे पूंजी इन्वेस्ट हो जाएगा और उस पूंजी से कुछ आने जाने का है नहीं। इसीलिए बैंक पैसा ऐसे जगह लगाता है जहां से पैसा उसको आए और उस पैसे से अपना बैंक का कारोबार चलता रहे, चलाता रहे। और दूसरी बात इसमें यह भी है कि चलो कहीं पर सस्ते जगह पे, कहीं ऐसी जगह पे, चलो पूरा ब्रांच नहीं, लेकिन कहीं कहीं ब्रांच तो बैंक का खुद का रहना चाहिए। लेकिन फिर भी नहीं रहता है। क्यों नहीं रहता है? जैसे गांव में है, सस्ता जमीन है, सस्ता जगह है, बैंक चाहे तो 30-35 लाख रुपए अब तक अपना ऑफिस तैयार कर सकता है, अपना ब्रांच तैयार कर सकता है, जो बैंक के लिए नॉर्मल चीज। फिर भी वहां भी किराए पर बैंक लेता है। एटीएम तक की जगह इतना छोटा होता है, वो भी बैंक किराए पर लेता है। तो ये क्यों होता है? तो इसके लिए भी आप समझ लीजिए कि छोटा इन्वेस्ट भी क्यों नहीं बैंक करता है, इसका भी कारण है। एक तो मैंने वो बताया, दूसरा कारण ये है कि छोटा भी ब्रांच क्यों नहीं खरीद पाता है, या फिर एटीएम की जगह भी इतना छोटा क्यों नहीं खरीद पाता। तो इसलिए नहीं खरीद पाता है कि बैंक, बैंक जैसे कहीं पे कोई ब्रांच कर लिया, ठीक है, ब्रांच कर लिया, ब्रांच स्टार्ट हो जाता है, वहां पे चलता है, लेकिन एक समय ऐसा आता है कि बैंक को लगता है कि चलो यहाँ से उतना अकाउंट नहीं आ रहा है, उतना ट्रांजैक्शन नहीं आ रहा है, ये लोकेशन इतना परफेक्ट नहीं है जहां से बैंक को बढ़िया से ऑपरेट किया जा, जा सके। खोलने का तो खोल लेते हैं, लेकिन बाद में उसके पास अगर अपना खरीद के बना लेंगे तो ऑप्शन नहीं बचेगा उसको ट्रांसफर करने के लिए। तो इसीलिए रेंट पे रहता है कि उसको पसंद नहीं आता है। तो बैंक का जो एग्रीमेंट होता है, चाहे वो 3 साल के लिए, 6 साल के लिए, 10 साल के लिए, 20 साल के लिए, जितना दिन का एग्रीमेंट होता है, तो वो वहाँ पे एग्रीमेंट पूरा करके फिर अपनी जगह चेंज कर लेते हैं। आपने देखा होगा कि कई बैंकों के ब्रांचेज जो समय समय पर 2 साल में, 5 साल में, 10 साल में शिफ्ट होता रहता है, शिफ्ट होता रहता है। तो इसीलिए शिफ्ट होता है कि वहाँ का उसको माहौल पसंद नहीं आता है, या फिर वहाँ पे जगह की कमी पड़ जाती है, या फिर बैंक के अंदर जगह की कमी पड़ जाती है, या फिर सेफ्टी का कोई दिक्कत होता है, या फिर कस्टमर के पार्किंग का कोई दिक्कत होता है। तो बैंक को जब कंप्लेन मिलता, मिलने लगता है तो बैंक ये सोचती है कि चलो यहाँ 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल हो गया, अब कहीं और ऐसी जगह ले लिया जाए ब्रांचेज जहाँ सारी सुविधाएं हो और कस्टमर को किसी प्रकार का दिक्कत नहीं हो। लेकिन खुद का बिल्डिंग अगर रहेगा और कहीं पर भी इस तरह का हो जाएगा तो वहां से जाने का उसके पास ऑप्शन नहीं बचेगा, मजबूरी में वहीं पे रहना पड़ेगा, वहीं पे घिसना पड़ेगा और वहीं पे कस्टमर को दिक्कत आता रहेगा। कस्टमर भी कंप्लेन करते रहेंगे, लेकिन उसका कोई भी समाधान निदान नहीं निकल पाएगा, क्योंकि बैंक का खुद का बिल्डिंग रहेगा और जहां पर लाखों करोड़ रुपया इन्वेस्ट हो जाएगा, बैंक इतना आसानी से वहां से हटेगी नहीं छोड़ के, या फिर बैंक का यही काम नहीं बच जाएगा कि प्लॉट ले, बिल्डिंग बनाए, ब्रांच खोले, नहीं चला तो वहां पे बेच के, तब तो ये प्रॉपर्टी का धंधा हो जाएगा बैंक का। तो इसीलिए बैंक कभी भी छोटा से छोटा भी इन्वेस्ट होता है, चाहे एटीएम भी लगाना होता है, जहां मात्र 100 स्क्वायर फीट का जगह की जरूरत होती है, वहां भी वो रेंट पे ही लेते हैं। तो आप समझ गए कि बैंक कैसे पैसा कमाता है और क्यों अपना बिल्डिंग में कभी भी ब्रांच नहीं खोलता है, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट। इससे आपको सीखना चाहिए। क्या सीखना चाहिए कि आपके पास अगर 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ रुपया है, आ जाता है कहीं से एक्सीडेंटल। अभी बहुत सारे लोग ऐसा है जो एक झटके में पैसा कमा रहा है या फिर अचानक 2 साल 3 साल में इतने पैसे कमा लेते हैं, चाहे 10 लाख या 20 लाख या 50 लाख रुपया। तो क्या है, गरीब लोग जो होते हैं, मिडिल क्लास फैमिली होते हैं, उस पैसे को मैनेज नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे लोगों का आपने सुना होगा कि इंश्योरेंस का पैसा कभी मिल गया उसके पास 20 लाख 50 लाख रुपया, या फिर कहीं से ऐसा बिजनेस किया जो चल गया उसके बाद 20 लाख 50 लाख 1 करोड़ रुपया हो गया, लेकिन उनको मैनेजमेंट मालूम नहीं होता है और पैसा अचानक उनका खत्म हो जाता है 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल में, क्योंकि पैसा उसको खत्म होना ही है। पैसा से पैसा अगर नहीं बनेगा तो पैसा खत्म होना ही है। पैसा का मतलब होता है कि आपके पास जो पैसा है वो ऐसी जगह पे इन्वेस्ट होना चाहिए जिससे उस पैसे से इनकम हो, आपका पैसा का पैसा वैसे ही पड़ा रहा और इनकम हो उस पैसे को आप खर्च करें, यहाँ तक कि उस इनकम में से भी बचत करें। तो ऐसे पैसा से पैसा बनता है कंपाउंड। तो आपको बता दूं तो ये करता है जो व्यक्ति, तो ये मैनेजमेंट करने वाला व्यक्ति ही समझ सकता है। मैनेजमेंट की मतलब ये नहीं तो मैनेजमेंट का जो पढ़ाई करता है वो समझ सकता है। मतलब ये मैनेजमेंट दिमाग में आपका होना चाहिए, इससे सीखना चाहिए। तो इससे आपने क्या सीखा, ये जो मैंने आपको बताया, इससे आपको ये सीखना चाहिए कि पैसा कभी भी आपके पास कितना भी हो जाए, आप अपने रहने के लिए जो घर बना रहे हैं उस पैसे को देखिए कि क्या मेरा पैसे है, उसका मात्र और मात्र 10% ही पैसा आप घर में इन्वेस्ट कीजिए। मैक्सिमम अगर ज़्यादा करना चाह रहे हैं तो 20% तक इन्वेस्ट कीजिए। जैसे कि आपके पास अगर 50 लाख रुपया है तो आप कोशिश कीजिए कि 10 लाख रुपया तक में ही हम अपने मकान में इन्वेस्ट करें, बाकी पैसे को अलग अलग जगहों में, ऐसी ऐसी जगहों में इन्वेस्ट करें जहां से इनकम आए, अर्निंग आए, महीने का 30,000, 40,000, 50,000, 1 लाख रुपया आए, और उस पैसे से फिर फिर उस घर में हम इन्वेस्ट करें, चाहे अपने मेंटेनेंस में खर्चा करें या फिर अपने घर चलाने में खर्चा करें या फिर अदर बिजनेस करने में खर्चा करें। तो यहाँ से ये सीख मिलता है, ये नहीं कि आपके पास 50 लाख रुपया आ गया कहीं से, 50 लाख रुपया में आप महल तैयार कर लिए, घर तैयार कर लिए, बढ़िया से डेकोरेशन कर लिए, सब चीज़ कर लिए, उसमें रहने लगे, इनकम का कोई स्रोत ही नहीं है, गाड़ी खरीद ली आप, सब कुछ कर लिए, पैसा आपका खत्म हो गया। फिर अच्छे से घर में रहते हुए भी आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, कल हो के आपको जलील होना पड़ेगा, बेइज्जती होना पड़ेगा, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे। तो सिर्फ घर अच्छा होने से कुछ नहीं होता है। आप भले ही रेंट पे ही रहे, छोटा घर में ही रहे, कम पैसों के घर में ही रहे, लेकिन पैसा का मैनेज करना सीखिए कि पैसा से पैसा कमाए। अब आप ये सोचेंगे, लोग ये कहेगा कि क्या बड़ा घर में नहीं रहना चाहिए, तो मैं ये नहीं कहता बड़ा, पहले उस पैसे से पैसा बनाया जाता है और जब बहुत ज़्यादा पैसा आपके पास हो जाता है तब रहिए ना, तब आप उसी हिसाब से फिर देखिए कि 1 करोड़ रुपया हो गया तो 20-25 लाख रुपया हम घर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बाकी ये नहीं कि हमारे पास 1 करोड़ रुपया हो गया चलो 4-5 मकान ही खरीद लेते हैं, खाली मकान मकान, उससे क्या होने वाला है, कुछ नहीं होता है। जिस मकान में आप रहते हैं उससे आप ज़्यादा इनकम नहीं कर सकते हैं, रेंट पे भी लगा देंगे तो उतना ज़्यादा इनकम आप नहीं कर सकते। हाँ, कमर्शियल प्रॉपर्टी कहीं पे खरीद के कमर्शियल बिल्डिंग बनाते हैं, वो अलग चीज़ें हो जाती है। लेकिन आप रहने के लिए घर में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करें। ये बैंक यही चीज़ सीख देता है कि कहीं भी खुद रह रहे हैं तो हर जगह जरूरी नहीं कि खुद का बिल्डिंग हो, ये जरूरी नहीं कि जहाँ ऑफिस खोल रहे हैं वो भी खुद का हो, कोई काम कर रहे हो वो भी खुद का हो। इसीलिए बैंक ही नहीं, बड़े बड़े फ्रेंचाइजी भी होता है। जैसे आपने देखा होगा के एफ सी हो गया, रिलायंस फ्रेश हो गया, किसी बड़े बड़े आप देखते होंगे कार का जो शोरूम होता है, बाइक का शोरूम होता है, सारे रेंट पे होते हैं, कहीं किसी का अपना बिल्डिंग नहीं होता है। यही कारण है जो मैंने आपको बताया। दोस्तों आपको कुछ जानकारी लेना है, कुछ पूछना है, चाहे बैंकिंग सेक्टर में, इंश्योरेंस, लोन, फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट, कुछ भी नॉलेज चाहिए या फिर पोस्ट ऑफिस के बारे में, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपके टॉपिक पर ही वीडियो जरूर बनाऊंगा। आप समय समय पर मैं आपको मोटिवेट भी करता रहता हूँ, अवेयर भी करता रहता हूँ, नॉलेज भी देता रहता हूँ, मोटिवेट भी करता रहता हूँ। तो सब्सक्राइबर अगर नहीं है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन अगर पुराने सब्सक्राइबर है तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, आभारी हूँ आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।